Hello everyone, welcome back to my channel WISDOM ACADEMY. So इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ मेरा एम टी एस 2021 का जो स्कोर कार्ड है वो शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि मैंने जब आप लोगों के साथ अपनी फेलियर वाली स्टोरी शेयर करी थी तो इतने सारे बताए थे कि मेरा इन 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 एग्ज़ाम्स में मैंने दिए थे और मेरा जो है वो एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुए। तो उसके साथ ही मैंने लिखा था कि मैंने एम टी एस का भी एग्ज़ाम दिया हुआ है बट उसका रिज़ल्ट आना बाकी है और उसमें मेरे अप्रॉक्स 80 मार्क्स 80 मार्क्स बन रहे हैं। तो जिन लोगों ने भी वो वीडियो देखी होगी, आपसे बहुत सारे लोगों ने आप में से वो वीडियो देखी थी तो मेरे को कमेंट करा था कि 80 मार्क्स तक ठीक है और इसमें अगर आपके 75 भी होते हैं तो 75 तक में एम टी एस में जो है नंबर आ जाता है, मीन्स आपका एम टी एस में सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो इस बार की लेकिन जब एम टी एस का कट ऑफ आया वो आपने देखी कितनी हाई कट ऑफ गई है। स्पेशली जितने मेरे मार्क्स हैं, अगर मैं किसी और कैटेगरी से होती तो मे बी मेरा सिलेक्शन हो जाता, बट मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, इस वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ है। एम टी एस में भी मेरा इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ, बट स्टिल मैं आप लोगों के साथ अपना स्कोर कार्ड शेयर करना चाहती हूँ। वैसे तो ये जो स्कोर कार्ड है वो चार दिन पहले ही आ गया था, मीन्स कि मंडे को आ गया था, बट उस दिन आपको पता होगा कि डी ट्रिपल एस बी की लाइब्रेरियन की, असिस्टेंट टीचर नर्सरी की और बहुत सारी वैकेंसीज जो थी निकली थी। तो आप लोगों को पता ही होगा कि मतलब मैंने लाइब्रेरियन का कोर्स कर रखा है, तो मैं सोच रही थी मेरा वहाँ पे कुछ जुगाड़ हो जाए, मतलब कैसे ना कैसे करके कि मैं वो फॉर्म भर लूँ या जो भी, मैं उस चीज़ में मतलब फंसी हुई थी, ठीक है। मैं वहाँ पे स्टक थी, पज़ल हो रखी थी, तो मेरा ध्यान नहीं गया एम टी एस इस इन सब के पीछे। बट आप में से ही बहुत सारे स्टूडेंट जो मेरे ग्रुप में मेरे साथ जुड़े हुए हैं, उन्होंने बताया कि दीदी स्कोर कार्ड आ गया है, आपके कितने मार्क्स हैं या so on. So I thought कि मुझे आप लोग कंसल्ट हो इतने, तो मुझे आपको आपके मार्क्स अपने साथ शेयर करने चाहिए, तो इसलिए मैं आपको अपना स्कोर कार्ड दिखाती हूँ। ये 2021 एम टी एस का स्कोर कार्ड है। अ, मैंने आप लोगों को बताया था कि अप्रॉक्स 80 नंबर मेरे बन रहे हैं, ठीक है। एक्सपेक्टेड तो मार्क्स मेरे 80 ही थे, मैंने करे थे अप्रॉक्स 79.75 समथिंग बन रहे थे, बट कोई नहीं, रिजल्ट तो जो है हमेशा बियॉन्ड द एक्सपेक्टेशन ही आता है, बट इट्स ओके। आप लोग देख सकते हो, अ, जो जर्नल इंग्लिश में है मेरे 13.5 मार्क्स है, सिर्फ साढ़े तेरह नंबर 25 में से साढ़े तेरह, यानी कि कितनी गंदी इंग्लिश है मेरी, कितना हाथ जो है टाइट है इंग्लिश में। बट मेक श्योर आज तो मैं ये रिजल्ट देख रही हूँ, इसके बाद मैं डेफिनेटली ना अपनी इंग्लिश पर बहुत वर्क करने वाली हूँ। और एक बात ये सच भी है कि ये जो एम टी एस का रिजल्ट आया है ना, मैंने इसके लिए बिल्कुल भी तैयारी नहीं करी थी, मतलब मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा था। फॉर्म निकले थे, मैंने फॉर्म भर दिया था, उसके बाद D double S B P R T का पेपर दिया, दैट्स इट, बात ख़त्म। उसके बाद मैं अपनी यू पी एस आई की फ़िज़िकल की तैयारी करने लग गई और उस टाइम पे मेरा फ़िज़िकल वगैरह सब हो ही रहा था, ठीक है। जुलाई में ये एग्ज़ाम हुआ था, तो जस्ट मैं एग्ज़ाम से निप-, मतलब फ्री होकर के बैठी थी, उसका रिजल्ट विजल्ट आया था, दुख वुख चल रहा था थोड़ा सा ज़िंदगी में, तो मैंने कुछ भी पढ़ा नहीं था। बट कसम से अगर मुझे पता होता ना कि मतलब एमटीएस का एग्ज़ाम होने वाला है या मैं थोड़ी सी भी सीरियस होती, मैं डेफिनेटली इसके लिए बहुत मेहनत करती और ये जो साढ़े तेरह नंबर है ना अप्रॉक्स अट्ठारह उन्नीस तक मैं लेकर के जाती। बट देखो विद्या मेरे हाथ में है, मैंने कुछ भी इसके लिए पढ़ाई नहीं करी थी, जस्ट मेरा रोल नंबर आया और मैं जाके सीधे पेपर दिया ही। मैंने पढ़ा नहीं था बट मुझे पढ़ना चाहिए था, वो मेरी गलती हो गई। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम मैं पक्का अपनी इंग्लिश पर वर्क करने वाली हूँ, क्योंकि हो सकता है कि D triple S B P R T में मैं इस बार सिर्फ इंग्लिश की वजह से ही रही होंगी, क्योंकि मैं इंग्लिश करती ही नहीं हूँ, मेरे को ना नहीं होती इंग्लिश। वोकेबलरी वगैरह ग्रामर मेरी ठीक है, ग्रामर पोर्शन मैं कर लेती हूँ, बट जहाँ पे वोकेबलरी की बात आती है ना मेरे से नहीं होती। तो मैं इस बार छोड़ के चली गई थी पीआरटी में भी, और इसमें तो आपने देखा ही है, खैर मार्क्स आपको दिख रहे हैं कितनी गंदी है मेरी इंग्लिश। बट कोई नहीं, अ, मैं इसको एक्सेप्ट कर रही हूँ आप लोगों के सामने, बट डेफिनेटली इस पर वर्क करने वाली हूँ, ऐसे तो नहीं छोड़ूंगी। फिर है हमारा जनरल इंटेलिजेंट या रीजनिंग, तो रीजनिंग में मैं, उम, तेईस चौबीस क्वेश्चन करके आई थी, इसमें एमटीएस में मैं चौबीस क्वेश्चन करके आई थी, तो एक मेरा गलत हो गया, तो इस वजह से इसमें साढ़े बाईस मार्क्स हैं, twenty two point seventy five marks हैं। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड मैथ्स में, मैथ्स में मैं शायद ओवर कॉन्फिडेंस हो गई थी या जो भी, मैं पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन करके आई थी, ठीक है। लास्ट में एक क्वेश्चन मेरा बचा था, मेरे पास टाइम था, मैंने तुक्का लगा दिया था, बट वो गलत हो गया और एक कोई और क्वेश्चन गलत हुआ होगा। मीन्स कि रीजनिंग में मैंने चौबीस करे थे तो मेरे, अ, तेईस ठीक है, और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में पच्चीस करे थे बट उसमें तेईस ठीक है, मीन्स कि दो क्वेश्चन मेरे गलत हो गए, इसलिए मेरा आधा नंबर कट गया। जनरल अवेयरनेस में सेवनटीन पॉइंट फाइव पता नहीं कैसे आए, अदरवाइज़ मेरी जीके बहुत गंदी है, अ, इतनी अच्छी नहीं है मीन्स मेरी जीके। तो ये मेरे मार्क्स हैं। जीके वो मैथ्स और रीजनिंग ही ठीक है तो उसके आप लोग मार्क्स देख सकते हो, बाकी जीके और इंग्लिश पे मेहनत करने की ज़रूरत है, वो करेंगे। तो मेरा टोटल जो रो स्कोर है वो seventy six point two five बन रहा है, और जो नॉमिनाइजेशन होके एटी वन मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। टोटल एटी वन मार्क्स है मेरे नॉमिनाइजेशन के बाद। तो आप लोगों को भी पता है, मैंने आप, मैंने आपके साथ शेयर करा था कि जब मैं बताती हूँ कि मेरे इस बार एमटीएस में अस्सी नंबर करीब बन रहे हैं, मतलब अस्सी नंबर आ जाएंगे, तो कहते थे अस्सी, अस्सी में तो तेरा फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा तेरा, इतने पे ही कट ऑफ जाती है। बट कोई नहीं, जब मेरी बारी आती है ना, शायद कट ऑफ को कुछ हो जाता है, वो कुछ ज़्यादा ही हाई लेवल पे चली जाती है कि मैं पहुँच ही नहीं पाती वहाँ तक। बट कोई बात नहीं, it's okay, अगली बार डेफिनेटली बहुत मेहनत करेंगे, आ जाएगा नंबर। और अगर हम फाइनल कट ऑफ की बात करें तो देखो, जो लास्ट टाइम जो दो हज़ार बीस वाली एमटीएस की कट ऑफ थी ना, उसमें लास्ट एटी वन पे आपका सिलेक्शन हो गया था, मींस फाइनल सिलेक्शन, वो भी जनरल कैटेगरी वालों का। जो बाकी कैटेगरीज हैं उनका जो कट ऑफ है वो एटी वन मार्क्स से कम रही थी, मतलब seventy eight, seventy seven, seventy six पे आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता था। बट इस बार आप देख रहे हो एटी वन पे मेरे मार्क्स से मेरा फर्स्ट कट ऑफ में ही नाम नहीं आया, ठीक है, सिलेक्शन नहीं हुआ है। एटी फाइव तक कट ऑफ गई है, तो हम ये एक एस्टिमेट अनुमान लगा सकते हैं और इतनी कट ऑफ जाएगी जाएगी नो डाउट सेकंड के लिए कि एटी नाइन जो जनरल की जो कट ऑफ है ना एमटीएस की सेकंड ईयर के बाद, वो एटी नाइन तक आराम से जा सकती है, क्योंकि अभी एटी फाइव है, तो आगे जो फाइनल कट ऑफ का एनालाइज ये हो सकता है कि एटी नाइन नाइन्टी मार्क्स तक आपको आराम से देखने के लिए मिल जाएगी जनरल कैटेगरी की, ठीक है।